दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को Hero मोटोकॉर्प और Tech Mahindra के साथ में टोटल में सात ऐसे स्टॉक्स बताने जा रहा हूं जिन्होंने यहाँ पे stock bonus, stock split and dividend announce कर दिया है। मैं हूं आरुष, आप देख रहे हैं FinoMedia By Aarush. आइए अब इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। आइए दोस्तों बात करते हैं यहाँ पे हमारे पहले स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Ishan international limited. Ishan international का जो स्टॉक प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ 82 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड जस्ट अभी कुछ देर पहले कंपनी ने यहाँ पे stock bonus and stock split दोनों ही चीजें साथ में अनाउंस कर दी हैं। stock Bonus अनाउंस किया गया है वन इस टू टू के रेशियो से। अगर आपके पास में इस कंपनी के दो स्टॉक्स हैं तो यहाँ पे आपको एक स्टॉक एज अ Bonus मिलेगा। टोटल में जो आपके दो स्टॉक्स हैं वो तीन स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। एंड इसके बाद में आपको stock split दिया जाएगा वन इस टू टेन के रेशियो से, जिसकी वजह से जो आपके तीन स्टॉक्स हैं वो टोटल में तीस यानी कि थर्टी स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएंगे। तो अगर आप इन दोनों रेशियोज को साथ में कंबाइंड कर देते हैं तो अगर आपके पास में इस कंपनी का सिर्फ एक स्टॉक है तो आपका हर एक स्टॉक यहाँ पे पंद्रह स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। हर एक स्टॉक पंद्रह स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस Bonus एंड स्प्लिट को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट कंपनी ने अभी तक अनाउंस नहीं करी है। जैसे ही कंपनी अनाउंसमेंट करेगी मैं आप लोगों को सबसे पहले इंटीमेट कर दूंगा। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Indian link chain manufacturers. Indian link chain manufacturers का जो स्टॉक प्राइस है वो 1550 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे stock split अनाउंस करके रखा है वन इस टू टेन के रेशियो से। अगर आपके पास में इस कंपनी का एक स्टॉक है तो आपका जो एक स्टॉक है वो टोटल में दस स्टॉक्स के अंदर में कन्वर्ट हो जाएगा। एंड इस stock split को देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है नाइनटीन्थ ऑफ दिसंबर की रहने वाली है। तो आपके पास में मंडे का दिन, अठारह दिसंबर का दिन लास्ट चांस होएगा इस स्टॉक को परचेस करने के लिए। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है कोविलपत्ती लक्ष्मी रोलर। कोविलपत्ती लक्ष्मी रोलर का जो स्टॉक प्राइस है वो टू हंड्रेड रुपीस के आसपास में ट्रेड हो रहा है। कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है टू रुपीस का, जिसको देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट जो है ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर की रहने वाली है। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है आर सिस्टम इंटरनेशनल। इस कंपनी का जो स्टॉक प्राइस है वो फाइव हंड्रेड एंड इलेवन रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड इस कंपनी ने यहाँ पे डिविडेंड अनाउंस कर दिया है सिक्स पॉइंट एट जीरो रुपीस का। आपको हर एक स्टॉक के ऊपर में छह रुपये अस्सी पैसे का डिविडेंड दिया जाएगा। एंड इसको भी देने की एक्स डेट और रिकॉर्ड डेट सेम डे की रहने वाली है, यानी कि ट्वेंटी सेकेंड ऑफ दिसंबर की। अगले स्टॉक की बात करें तो कंपनी का नाम है Tech Mahindra limited. Tech Mahindra का जो स्टॉक प्राइस है वो one thousand three hundred and six rupees के ऊपर में चल रहा है। एंड Tech Mahindra की तरफ से एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बेसिकली यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग करके काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है।
एंड चॉइस ब्रोकिंग के जो एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर हैं वो हैं सुमित बगड़िया। एंड सुमित बगड़िया ने जो है Tech Mahindra के स्टॉक के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है वो 1385 रुपीस का दिया है। तो लगभग 1306 रुपीस से लेकर के 1385 रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग एक्सपेक्ट करके चल रहा है Tech Mahindra के स्टॉक के अंदर में। और साथ ही साथ में चॉइस ब्रोकिंग ने यहाँ पे स्टॉप लॉस भी रिकमेंड किया है जो कि 1260 रुपीस का है। तो एक प्रॉपर ब्रोकरेज कॉल जो है यहाँ पे चॉइस ब्रोकिंग की तरफ से निकल करके आ रही है Tech Mahindra के स्टॉक के ऊपर में। तो आपको Tech Mahindra को जरूर से आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लेना चाहिए। देखा जाए तो काफी दिग्गज कंपनी है, आने वाले टाइम में हो सकता है हमें ये टारगेट अचीव होता हुआ देखने को मिल जाए। अब आ जाते हैं, बात कर लेते हैं यहाँ पे हमारे अगले एंड लास्ट स्टॉक की। तो कंपनी का नाम है Hero MotoCorp limited. Hero MotoCorp का जो स्टॉक प्राइस है वो 3890 रुपीस के ऊपर में चल रहा है। एंड Hero मोटोकॉर्प की तरफ से भी एक बहुत बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बेसिकली यहाँ पे शेयर खान करके एक काफी जाना माना ब्रोकरेज फर्म है, इवन स्टॉक मार्केट के ऊपर में काफी लंबे टाइम से काम कर रहा है। And I am damn sure आप लोगों ने शेयर खान का नाम जरूर से सुना होगा। शेयर खान ने जो है Hero मोटोकॉर्प के स्टॉक के ऊपर में बुलिशनेस दिखाते हुए बाइंग रिकमेंडेशन शेयर करी है और जो टारगेट प्राइस दिया है वो 4579 रुपीस का दिया है। तो लगभग 3890 रुपीस से लेकर के 4579 रुपीस तक की एक जो रैली है वो यहाँ पे शेयर खान एक्सपेक्ट करके चल रहा है Hero मोटोकॉर्प के स्टॉक के अंदर में। तो आपको Hero मोटोकॉर्प और Tech Mahindra दोनों स्टॉक्स को आपके वॉच लिस्ट के अंदर में ऐड करके रख लेना चाहिए। इसके अलावा आपको जिस भी स्टॉक को परचेस करना हुआ ताकि यहाँ पे आपको उसके अनाउंसमेंट का बेनिफिट मिल पाए, तो आपको उस स्टॉक को उसकी एक्स डेट से पहले पहले परचेस कर लेना होगा। बाकी इस वीडियो के अंदर में इतना ही। यही सात स्टॉक्स थे जिन्होंने यहाँ पे bonus, split and dividend announce किया था। अब अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, वीडियो को जरूर से लाइक कर दीजिएगा। प्लीज इस चैनल को भी जरूर से सब्सक्राइब कर दीजिएगा, because Fino media के अंदर आपको ऐसे ही स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कंटेंट देखने को मिलता रहेगा। चलिए मिलेंगे किसी और वीडियो के अंदर, टिल then bye.